दोस्तों, सभी प्रकार की फसलों में फंगस जनित रोग कंट्रोल करने के लिए fungicide का इस्तेमाल किया जाता है। Fungicide में किसान सबसे ज़्यादा mancozeb है या carbendazim है, एम पैंतालीस है या bavistin है या saaf fungicide है या मैकोबान सी fungicide है, इन सब का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो आज की वीडियो में डिटेल से डिस्कस करूंगी saaf fungicide, UPL का saaf fungicide आता है या एडामा का मैकोबान सी fungicide आता है, जिनमें कि टेक्निकल कंटेंट सेम ही आता है, तो इनका इस्तेमाल करना चाहिए या फिर bavistin प्लस एम पैंतालीस का इस्तेमाल करना चाहिए। इन दोनों को मिला लिया जाए तो saaf fungicide तैयार हो जाता है। तो आपको बेस्ट ऑप्शन कौन सा रहेगा, किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए, ज़्यादा इफेक्टिव fungicide आप कैसे तैयार कर सकते हैं, संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता सिंह, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इसी तरीके की नॉलेजफुल जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों, सबसे पहले यूपीएल के saaf fungicide, जिसमें टेक्निकल कंटेंट आता है carbendazim 12% और mancozeb तिरसठ परसेंट पाउडर फॉर्म में ये आता है। सेम टेक्निकल कंटेंट अडामा के मेकोबान सी fungicide में भी आता है और धानुका के sixer fungicide में भी सेम टेक्निकल कंटेंट आता है। saaf fungicide की परफेक्ट डोज होती है दो ग्राम पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके फसलों में स्प्रे कर सकते हैं। एक एकड़ के लिए 400 ग्राम से 500 ग्राम तक आप saaf fungicide का यूज कर सकते हैं। इंडोफिल के एम पैंतालीस या फिर यूपीएल के उथेन एम पैंतालीस में mancozeb पिछहत्तर परसेंट आता है, जो कि कॉन्टैक्ट fungicide होता है। mancozeb मल्टीसाइड एक्शन इसमें आता है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम कॉन्टैक्ट fungicide है। इसके साथ साथ दोस्तों इसमें पोषक तत्व भी जिंक प्लस मैग्नीज उपलब्ध होते हैं। तो ये पोषक तत्व, दो पोषक तत्व भी साथ साथ में फसलों को मिल जाते हैं, इसलिए स्प्रे के बाद में या इसका जब भी आप किसी भी तरीके से यूज करते हैं तो फसलें ज़्यादा स्वस्थ और ज़्यादा हरी भरी नजर आती हैं। कौन कौन से फंगस जनित रोगों को कंट्रोल करता है mancozeb? तो collar rot, leaf spot, apple scab, damping off, anthracnose, downy mildew, rust, brown rust है या फिर ब्लैक रस्ट है, टिक्का है, अर्ली ब्लाइट, लेट ब्लाइट, इनमें बहुत अच्छे से काम करता है। और mancozeb सबसे सस्ता fungicide भी अवेलेबल होता है। तो इस तरीके से ये बहुत ही इफेक्टिव fungicide इसको कह सकते हैं। इसकी परफेक्ट डोज होती है दो ग्राम पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके फसलों में स्प्रे कर सकते हैं और एक एकड़ के लिए 400 ग्राम 200 लीटर पानी में मिक्स करके फसलों में आप स्प्रे कर सकते हैं। bavistin fungicide में carbendazim 50% होता है पाउडर फॉर्म में। ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम systemicfungicide होता है। प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव एक्शन इसमें आता है, यानी कोई भी रोग आने से पहले भी आप स्प्रे कर सकते हैं या रोग आने के बाद में भी आप स्प्रे करेंगे तब भी आपकी फसलें बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगी, हरी भरी नजर आएंगी, बहुत अच्छा रिजल्ट इसका मिलता है।
Carbendazim fungicide blast, anthracnose, fruit rot, tikka, leaf spot, apple scab, powdery mildew, downy mildew, इस तरीके से बहुत सारे डिजीज को ये कंट्रोल करता है। चने में या और भी बहुत सारी फसलों में ड्रेंचिंग के रूप में भी bavistin fungicide को इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये systemicfungicide है और कोलर रोट वगैरह, रूट रोट वगैरह की समस्या आती है तो उसमें भी किसान इसको बहुत ज़्यादा यूज करते हैं और रिजल्ट भी अच्छा देखने को मिलता है। इसकी परफेक्ट डोज होती है दो ग्राम पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके फसलों में स्प्रे करें। लेकिन दोस्तों अगर आप प्रिवेंटिव में इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक ग्राम भी इस्तेमाल करेंगे तब भी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है और कॉम्बिनेशन में कर रहे हैं तो डोज आप थोड़ी कम ही रखें। अब बात की जाए दोस्तों कि इंडोफिल के एम पैंतालीस प्लस bavistin fungicide यानी कि mancozeb पिचहत्तर परसेंट प्लस carbendazim पचास परसेंट, इन दोनों को एक साथ मिला करके यूज करना चाहिए या फिर saaf fungicide को यूज करना चाहिए। saaf में दोस्तों carbendazim बारह परसेंट आता है जबकि bavistin में पचास परसेंट carbendazim आता है। वहीं पे saaf fungicide में mancozeb तिरसठ परसेंट आता है और इंडोफिल के एम पैंतालीस या यूपीएल के uthane fungicide में mancozeb पिछहत्तर परसेंट आता है। तो बेस्ट रहेगा कि आप अलग से mancozeb पिछहत्तर परसेंट प्लस carbendazim पचास परसेंट यानी कि bavistin fungicide और indofil M पैंतालीस, इन दोनों को मिलाकर के यूज करेंगे एक साथ तो परसेंटेज में ज़्यादा carbendazim आता है और mancozeb भी परसेंटेज में ज़्यादा यूज होता है, तो रिजल्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है। लेकिन अगर आप मिक्स नहीं करना चाहते हैं तो फिर आप saaf या मैकोबान सी को भी यूज कर सकते हैं, लेकिन बेस्ट रिजल्ट रहेगा कि आप इन दोनों को अलग-अलग परचेज करें और अलग-अलग मिक्स करके फिर आप एक साथ में यूज करें।
जानकारी अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।